नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोग का Sonu study classes YouTube channel. दोस्तों, आज मैं आप सभी को एनसीईआरटी बुक क्लास इलेवेंथ राजनीतिक विज्ञान चैप्टर एक, राजनीतिक सिद्धांत एवं परिचय पर प्रश्न उत्तर मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। मुख्य बिंदु, राजनीति का जन्म इस बात से होता है कि हमारे और हमारे समाज के लिए क्या उचित एवं वांछनीय है और क्या नहीं। राजनीति एक प्रकार की जनसेवा है। राजनीतिक सिद्धांत राजनीतिक जीवन को अनुप्रमाणित करने वाले स्वतंत्रता, समानता और न्याय जैसे मूल्यों के बारे में सुव्यवस्थित रूप से विचार करता है। मनुष्य दो मामलों में अद्वितीय है, इसके पास विवेक होता है और अपनी गतिविधियों में उसे व्यक्त व्यक्त करने की योग्यता होती है। आधुनिक काल में सबसे पहले रूसो ने सिद्ध किया कि स्वतंत्रता मानव मात्र का मौलिक अधिकार है। कार्य कार्ल मार्क्स ने तर्क दिया कि समानता भी उनकी ही निर्णायक निर्णायक होती है। जितनी की स्वतंत्रता गांधी जी ने अपनी पुस्तक हिंद स्वराज में वास्तविक स्वतंत्रता या स्वराज के अर्थ की विवेचना की। अंबेडकर जी ने जोरदार तरीके से तर्क रखा कि अनु अनुसूचित जातियों को अल्पसंख्यक माना जाना चाहिए और उन्हें विशेष संरक्षण मिलना चाहिए। राजनीतिक सिद्धांत एवं राजनीतिक सिद्धांत उन विचारों और नीतियों को व्यवस्थित रूप से प्रतिबिंबित करता है जिससे हमारे सामाजिक जीवन, सरकार और संविधान ने आकार ग्रहण किया है और यह स्वतंत्रता, समानता, न्याय, लोकतंत्र और धर्मनिरपेक्षता जैसी अवधारणाओं का अर्थ स्पष्ट करता है। अभ्यास प्रश्न उत्तर, प्रश्न नंबर एक, राजनीतिक सिद्धांत के बारे में नीचे लिखे गए लिखे कौन से कथन सही है और कौन से गलत? क, राजनीतिक सिद्धांत उन विचारों पर चर्चा करता है जिनके आधार पर राजनीतिक संस्था संस्थाएं बनती हैं। उत्तर सही। ख, राजनीतिक सिद्धांत विभिन्न धर्मों के अंतर्संबंधों की व्याख्या करते हैं। उत्तर गलत। ग, यह समानता और स्वतंत्रता जैसी अवधारणाओं के अर्थ की व्याख्या करते हैं। उत्तर सही। यह राजनीतिक दलों के प्रदर्शन की भविष्यवाणी करते हैं। उत्तर गलत। प्रश्न नंबर दो, राजनीति उस सबसे बढ़कर है जो राजनेता करते हैं। क्या आप इस कथन से सहमत है? उदाहरण भी दीजिए। उत्तर, राजनीति एक प्रकार की जनसेवा है। राजनीति से जुड़े अन्य लोग राजनीति को दांवपेच से जोड़ते हैं और आवश्यकताओं और महत्वाकांक्षाओं को पूरा करने के कुचक्र में लगे रहते हैं। कई अन्य लोगों के लिए राजनीति वही है जो राजनेता करते हैं। अगर वह राजनेताओं के दल बदल करते, झूठे वादे और बड़े बढ़े चढ़े दावे करते, विभिन्न तर्कों से जोड़ तोड़ करते, निजी या सामूहिक स्वार्थ में निठुरता में हिंसा हिस्सा पर उतारू होता देखता है तथा जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में जब हम हर संभव तरीके से अपने स्वार्थ को साधने में लगे लोगों को देखते हैं तो हम कहते हैं कि वह राजनीति कर रहे हैं। महात्मा गांधी के अनुसार राजनीति ने हमें सांप की कुंडली की तरह, शराब की कुंडली की तरह जकड़ रखा है और इससे झुलसने के सिवाय कोई अन्य रास्ता नहीं है। राजनीतिक संगठन और सामूहिक निर्णय के किसी ढांचे के बगैर कोई भी समाज ज़िंदा नहीं रह सकता। उदाहरण के लिए यदि हम एक क्रिकेटर को टीम में बने रहने के लिए जोड़ तोड़ करते हैं या किसी सहपाठी को अपने माता, अपने पिता की हैसियत का उपयोग करते अथवा दफ्तर में किसी सहकर्मी की को बिना सोचे समझे बाँस की, बॉस की हाँ में हाँ मिलाते देखते हैं तो हम कह सकते हैं कि वह, कह सकते हैं कि वह गंदी राजनीति कर रहा है। यह दुर्भाग्यपूर्ण है कि राजनीति का संबंध किसी भी तरीके से निजी स्वार्थ साधने के धंधे से जुड़ गया है। प्रश्न नंबर तीन, लोकतंत्र के सफल संचालन के लिए नागरिकों का जागरूक होना ज़रूरी है। टिप्पणी कीजिए। उत्तर, लोकतंत्र तथा प्रजातंत्र को लोगों की सरकार कहा जाता है, क्योंकि सरकार की लोकतंत्रीय प्रणाली में वास्तविक शक्ति जनता के पास होती है। यह एक उच्च उत्तरदायित्व या एक उत्तरदायित्वपूर्ण सरकार होती है। यह विभिन्न मुद्दों पर विभिन्न स्तरों पर बातचीत और वाद विवाद पर आधारित होती है। लोकतंत्र का मुख्य उद्देश्य जनता के महत्वपूर्ण मूल्य मूल्यों जैसे समानता, न्याय, स्वतंत्रता को प्राप्त करना होता है। प्रजातंत्र में लोगों को महत्व दिया जाता है कि महत्व दिया जाता है और समाज के विभिन्न वर्गों के मध्य भाईचारा स्थापित करना होता है। लोकतंत्र की सफलता के लिए कुछ आवश्यकताएँ ज़रूरी हैं, जिनमें नागरिकों को सतर्क रहना आवश्यक है। यदि नागरिक ये नहीं जानते कि सरकार क्या कर रही है और सरकार की क्या नीति है तथा जनता प्रशासन और विद्वान पर रुकावट नहीं डालते तो सरकार घमंडी हो जाएगी और अपनी स्थिति व अधिकार का दुरुपयोग करेंगे। इसलिए लोगों को विभिन्न स्तरों पर जातीयवाद, विवाद और भाषण के आधार पर स्वस्थ जनमत बनाना चाहिए।
इसके लिए लोगों में निम्नलिखित गुण होना चाहिए। नंबर एक, लोगों में उच्च स्तर की साक्षरता होना चाहिए। नंबर दो, लोगों में आर्थिक और सामाजिक समानता होनी चाहिए। नंबर तीन, लोगों में पर्याप्त रोजगार होना चाहिए। नंबर चार, लोगों में जाति, भाषा और धर्मों के ऊपर उठाना चाहिए, जिससे लोगों को भाईचारे की दृष्टिकोण को बढ़ाना चाहिए। प्रश्न नंबर चार, राजनीतिक सिद्धांत का अध्ययन हमारे लिए किन रूपों में उपयोगी है? ऐसे चार तरीकों की पहचान करें जिनमें राजनीतिक सिद्धांत हमारे लिए उपयोगी हो। उत्तर, राजनीतिक में कोई विषय सिद्धांतों के बिना नहीं हो सकता है, क्योंकि प्रत्येक विषय का अपना एक विषय होता है। सिद्धांत एक सामान्यकरण है जो महा, जो संपूर्ण स्थिति की व्याख्या करता है तथा यह सिद्धांत एक विज्ञान व सामाजिक विज्ञान है, क्योंकि इसमें राजनीतिक स्तर पर और सामाजिक लोगों के स्तर पर उनका अध्ययन किया जाता है। जिस प्रकार डार्विन का सिद्धांत, न्यूटन का नियम और आर्किमिडीज का सिद्धांत प्रेरणा का स्रोत है, उसी प्रकार सामाजिक विज्ञान, अर्थशास्त्र, राजनीतिक विज्ञान, नागरिक प्रशासन आदि के सिद्धांत होते हैं, जो एक यंत्र के रूप में विभिन्न स्थितियों में अध्ययन के रूप में कार्य करते हैं। राजनीतिक सिद्धांत का अध्ययन हमारे लिए निम्नलिखित कारणों से उपयोगी है। नंबर एक, राजनीतिक सिद्धांत एक समाज को राजनीतिक दिशा प्रदान करता है। नंबर दो, राजनीतिक सिद्धांत समाज को बदलता है। नंबर तीन, राजनीतिक सिद्धांत समाज को गतिशील एयर आंदोलनकारी बनाता है। नंबर चार, राजनीतिक सिद्धांत समाज को आगे बढ़ने के लिए प्रेरणा का कार्य करता है। नंबर पाँच, यह सिद्धांत समाज में सुधार लाने का कार्य करता है। नंबर छः, राजनीतिक सिद्धांत सामान्यीकरण साधन और अवधारणा प्रदान करता है जो समाज में प्रभावी प्रवृत्तियों को समझने में सहायता करता है। नंबर सात, राजनीतिक सिद्धांत राजनीतिक विचार और संस्थाओं के मौलिक ज्ञान को प्राप्त करने में सहायता करते हैं। प्रश्न नंबर पाँच, क्या एक अच्छा प्रभावपूर्ण तर्क औरों को आपकी बात सुनने के लिए बाध्य कर सकता है? उत्तर, एक अच्छा प्रभावपूर्ण तर्क औरों को बात सुनने के लिए बाध्य कर सकता है, क्योंकि राजनीतिक सिद्धांत प्रभावपूर्ण तर्क पर आधारित होता है। राजनीतिक सिद्धांत उन प्रश्नों का परीक्षण करता है जो समाज से संबंधित और व्यवस्थित विचार होते हैं। यह विचार मूल्यों के विषय में होते हैं जो राजनीतिक जीवन और को प्रभावित करते हैं, जैसे स्वतंत्रता, समानता और न्याय। राजनीतिक सिद्धांत ऊंचे स्तर पर उन वर्तमान संस्थाओं को देखता है जो पर्याप्त है और वह किस प्रकार अस्तित्व में है। यह नीति कार्य को भी देखता है और देखता है ताकि वह लोकतांत्रिक और यही रूप में परिवर्तित हो। प्रश्न नंबर छः, क्या राजनीतिक सिद्धांत पढ़ना गणित सिद्धांत पढ़ना गणित पढ़ने के समान है? अपने उत्तर के पक्ष में कारण दीजिए। उत्तर, राजनीतिक सिद्धांतों का अध्ययन कुछ पहलुओं में गणित के समान है। यह पूर्ण रूप से गणित पर आधारित नहीं है क्योंकि राजनीति एक कथन है जो कुछ तथ्यों पर आधारित है। राजनीतिक सिद्धांत परिकल्पना का परीक्षण करता है। यह एक तार्किक और विवेकी है। यह गुण समानताओं और गणित सम किरणों में दिखाई देता है। अतिरिक्त प्रश्न उत्तर। प्रश्न नंबर एक, राजनीतिक सिद्धांत क्या है? उत्तर, राजनीतिक सिद्धांत यूनानी शब्द की शब्द थेरियो से लिया गया है। इसका अर्थ होता है पकड़ना, जमाना या किसी वस्तु को समझाना। राजनीतिक सिद्धांत विज्ञान व दर्शन का महत्वपूर्ण अंग है क्योंकि यह यह सामान्यीकरण और निर्णय पर आधारित है। यह एक राजनीतिक घटना, राजनीतिक व्यवस्था और उसका विश्लेषण है। यह सिद्धांत निश्चित रूप से समाज के लोगों के लिए है, जिससे समाज के लोगों को समर्थन और स्वीकृति प्राप्त होती है। डेविड हेल्ड के अनुसार राजनीतिक सिद्धांत संकल्पना का जटिल जाल है और राजनीतिक जीवन के बारे में सामान्य सामान्यीकरण है। इसके अंतर्गत विचार, अवधारणा और कथन, स्वभाव, उद्देश्य और सरकार की महत्वपूर्ण विशेषताएँ, राज्य और समाज के बारे में तथा मानव जाति के विषय में होता है। प्रश्न नंबर दो, राजनीति क्या है? उत्तर, राजनीति एक प्रकार की जनसेवा है। राजनीति से जुड़े अन्य लोग राजनीति को दावपेच से जोड़ते हैं तथा आवश्यकताओं और महत्वाकांक्षाओं को पूरा करने के कुचक्र में लगे रहते हैं। कई अन्य लोगों के लिए राजनीति वही है जो राजनेता करते हैं। अगर वह राज राजनेताओं के दल बदल करते, झूठे वादे और बढ़े चढ़े दाव पेचे दावे कर करते, विभिन्न तर्कों से जोड़ तोड़ करते, निजी या सामूहिक स्वार्थ में निष्ठुरता से हिंसा पर उतारू होता देखते हैं तथा जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में जब हम हर संभव तरीके से अपने स्वार्थ को साधने में लगे लोगों को देखते हैं तो हम कहते हैं कि वे राजनीति कर रहे हैं। महात्मा गांधी के अनुसार राजनीति ने हमें सांप की कुंडली की तरह जकड़ रखा है और इससे जुलझने के सिवाय कोई अन्य रास्ता नहीं है। राजनीतिक संगठन और सामूहिक निर्णय के किसी ढांचे के बगैर कोई भी समाज ज़िंदा नहीं रह सकता। उदाहरण उदाहरण के लिए यदि हम एक क्रिकेट को टीम में बने रहने के लिए जोड़ तोड़ करते या किसी सहपाठी को अपने पिता की हैसियत का उपयोग करते अथवा दफ्तर में किसी सहकर्मी को बिना सोचे समझे बॉक्स की हाँ में बॉस के हाँ में हाँ मिलाते देखते हैं तो हम कहते हैं कि वह गंदी राजनीति कर रहा है। यह दुर्भाग्यपूर्ण है कि राजनीति का संबंध किसी भी तरीके से निजी स्वार्थ साधने के धंधे से जुड़ गया है। प्रश्न नंबर तीन, एक अच्छे सिद्धांत के मुख्य लक्षण क्या है? उत्तर, एक अच्छे सिद्धांत के मुख्य लक्षण निम्नलिखित हैं। नंबर एक, सिद्धांत और औचित्यपूर्ण होना चाहिए। सिद्धांत काल्पनिक नहीं होना चाहिए। नंबर तीन, इसे समाज का समर्थन प्राप्त होना चाहिए। नंबर चार, इसे उद्देश्यपूर्ण होना चाहिए। नंबर पाँच, सिद्धांत को वैज्ञानिक विधियों पर आधारित होना चाहिए। नंबर छः, इसे विशिष्ट प्रकार का होना चाहिए। प्रश्न नंबर चार, राजनीतिक सिद्धांत का अर्थ क्या है तथा इस सिद्धांत की उपयोगिता का विवेचना कीजिए। उत्तर, राजनीतिक सिद्धांत यूनानी भाषा के शब्द थेरियो से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है पकड़ना, जान, जानना या किसी वस्तु को समझाना। राजनीतिक सिद्धांत विज्ञान व दर्शन का महत्वपूर्ण अंग है, क्योंकि यह सामान्यीकरण और निर्णय पर आधारित है तथा यह राजनीतिक घटना, राजनीतिक व्यवस्था और उसका विश्लेषण है। राजनीतिक सिद्धांत का अध्ययन हमारे लिए निम्नलिखित कारणों से उपयोगी है। राजनीति नंबर एक, राजनीतिक सिद्धांत एवं समाज को राजनीतिक दिशा प्रदान करता है। नंबर दो, राजनीतिक सिद्धांत समाज को बदलता है। नंबर तीन, राजनीतिक सिद्धांत समाज को गतिशील एयर आंदोलनकारी बनाता है। नंबर चार, राजनीतिक सिद्धांत समाज को आगे बढ़ने के लिए प्रेरणा का कार्य करता है। नंबर पाँच, यह सिद्धांत समाज में सुधार लाने का कार्य करता है। नंबर छः, राजनीतिक सिद्धांत सामान्यीकरण साधन और अवधारणा प्रदान करता है जो समाज में प्रभावी प्रवृत्तियों को समझाने में सहायता करता है। नंबर सात, राजनीतिक सिद्धांत राजनीतिक विचार और संस्थाओं के मौलिक ज्ञान को प्राप्त करने में सहायता करते हैं। नंबर पाँच, प्रश्न नंबर पाँच, राजनीतिक का जन्म किस तथ्य से हुआ है? उत्तर, राजनीति का जन्म इस तथ्य से होता है कि हमारे और हमारे समाज के लिए क्या उचित है, ये एवं वांछनीय है और क्या नहीं, इस बारे में हमारी दृष्टि अलग अलग होती है। इस, इसमें समाज में चलने वाली बहुविध वार्ताएँ शामिल है, जिसके माध्यम से सामूहिक निर्णय किए जाते हैं। प्रश्न नंबर छः, राजनीतिक की गांधीवादी सिद्धांत की प्रमुख विशेषताओं और लक्षण क्या हैं? उत्तर, गांधी की एक महान विचारक और सिद्धांतवादी माने जाते हैं। उनके सिद्धांत का औचित्य आज केवल भारत में ही नहीं बल्कि संपूर्ण विश्व में है। गांधी जी के सिद्धांतों का औचित्य पहले ही अपेक्षा आज अधिक है। गांधी जी ने अनेक सामाजिक बुराइयों, जातिवाद, संप्रदायवाद और अस्पृश्यता के खोखलेपन की व्याख्या की। अपने उपागम में वे मार्क्स मार्क्स के अधीन अधिक निकट हैं। उन्होंने राज्य की हटाने की, राज्य की हटाने की भी वकालत की, क्योंकि वह राज्य को एक मशीनरी संस्था मानते थे। वह राज्य के राज्य, वह आज के राज्य के भी विरोधी थे। गांधी का दर्शन सत्य, अहिंसा और सत्रा, सत्याग्रह पर आधारित है। इन शास्त्रों के द्वारा, इन शस्त्रों के द्वारा उन्होंने भारत को आज़ाद कराया। प्रश्न नंबर छः, मार्क्सवादी सिद्धांत की विवेचना कीजिए। उत्तर, कार्ल मार्क्स ने अपने पुस्तक दान कैपिटल में अपने सिद्धांतों का उल्लेख किया है। उसमें पूंजीवादी प्रथा की उत्पत्ति और विकास का विश्लेषण किया है। इसमें उसने राज्य की भूमिका भी बताई है। इस सिद्धांत के निम्नलिखित तत्व हैं। नंबर एक, दो वर्गीय सिद्धांत। मार्क्स के अनुसार समाज दो वर्ग में बटा है, शोषक वर्ग और नंबर दो शोषित वर्ग। नंबर दो, वर्ग संघर्ष का सिद्धांत। इन दोनों वर्गों में निरंतर संघर्ष होता रहता है और आज भी जारी है। नंबर तीन, इतिहास की आर्थिक व्याख्या। मार्क्स मानता है कि इतिहास शोषण और शोषित वर्ग के बीच का ब्यौरा है, न कि राजाओं के संघर्ष की। नंबर चार, साम्यवाद की स्थापना। इसका तात्पर्य है जाति विहीन, वर्ग विहीन और राज्य विहीन समाज की स्थापना। नंबर पाँच, अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत। मार्क्सवादी यह प्रमाणित करता है कि पूंजीवादी और श्रमिकों के बीच अंतर अतिरिक्त मूल्य के कारण है। नंबर सात, परंपरागत और अपरंपरागत राजनीतिक सिद्धांत में अंतर स्पष्ट कीजिए। उत्तर, परंपरागत और अपरंपरागत राजनीतिक सिद्धांत के अंतर। परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत। नंबर एक, यह स्थगत होता है। नंबर दो, यह वर्णात्मक होता है। नंबर तीन, यह विषयनिष्ठ होता है। नंबर चार, यह मूल्य पर आधारित होता है। नंबर पाँच, यह दार्शनिक, कानूनी और सुधारात्मक होता है। नंबर छः, यह परिकल्पनात्मक होता है। अपरंपरागत राजनीतिक सिद्धांत, यह वैज्ञानिक है। नंबर दो, यह संकेता संकेतात्मक है। नंबर तीन, यह विश्लेषणात्मक होता है। नंबर चार, यह तथ्यों पर आधारित होता है। नंबर पाँच, यह अंत विषयी है। नंबर छः, यह वस्तुनिष्ठ है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू फॉर वाचिंग.